नमस्कार दोस्तों, जस्ट डायल लिमिटेड के क्यू टू के रिजल्ट आ चुके हैं। और दोस्तों ये सारी अमाउंट आपको जो दिख रही है सारी मिलियंस में है और कंपनी ने स्टैंड अलोन और कंसोलिडेटेड दोनों एक ही पेज पे प्रेजेंट किए हैं। तो कंसोलिडेटेड अगर हम रिजल्ट देखें तो दोस्तों यहाँ पर प्रीवियस ईयर का रिजल्ट यहाँ पर मेंशन है, प्रीवियस क्वार्टर यहाँ पर और इस क्यू टू का रिजल्ट यहाँ पर है। तो लास्ट टाइम जो कंपनी ने इनकम जनरेट की थी वो थी छब्बीस सौ सत्रह मिलियन, तो उससे बढ़ के ये इकतीस सौ पचासी thirty one hundred eighty five million हो चुकी है और प्रीवियस क्वार्टर में thirty two hundred eighty three million. तो ईयर ऑन ईयर एक ग्रोथ नज़र आ रही है हमें अच्छी खासी और क्वार्टरली वाइज लगभग आप कह सकते हो थोड़ी सी गिरावट है। और नीचे अगर हम एक्सपेंस देखें कंपनी के तो यहाँ पे आपको एक्सपेंस दिखेंगे, टोटल एक्सपेंस जो लास्ट टाइम कंपनी के एक्सपेंस थे वे थे nineteen hundred seventy five million, previous quarter में twenty two hundred twenty two और अभी twenty two hundred sixty four. तो क्वार्टरली वाइज भी इंक्रीज़ है एक्सपेंस में और ईयर ऑन ईयर भी। और नीचे अगर हम नेट प्रॉफिट देखें कंपनी का तो अभी फ़िलहाल प्रॉफिट फॉर द पीरियड जो यहाँ पर ये मेंशन है आपको यहाँ पे दिख रहा होगा, जो लास्ट टाइम कंपनी का 120 मिलियन नेट प्रॉफिट था वो बढ़ के अब 203 मिलियन हो चुका है। तो ईयर ऑन ईयर तो काफ़ी बढ़िया जंप है नेट प्रॉफिट में और क्वार्टरली वाइज देखें तो थोड़ा सा डिप है, 227 मिलियन से घट के 203। और ईपीएस भी देखें हम तो ईपीएस भी उस हिसाब से इंक्रीज़ हो चुका है। प्रीवियस क्वार्टर में 9.84 था, प्रीवियस ईयर 6.19 और अभी फ़िलहाल 8.44। तो ईयरली तो ग्रोथ है दोस्तों, पर क्वार्टरली डिप है ईपीएस में भी। तो ओवरऑल कंपनी का परफॉर्मेंस तो सही है अभी फ़िलहाल। क्वार्टरली बेस पे देखें तो थोड़ी सी गिरावट है, कोई ज़्यादा बड़ी गिरावट भी नहीं है। और एक बार इसका चार्ट पैटर्न और देख लेते हैं। तो दोस्तों कल के दिन ये शेयर सेवन फिफ्टी फोर पे ट्रेड कर रहा था और एक हल्की सी नेगेटिव क्लोजिंग के साथ ये बंद हुआ है। और पाँच दिन की बात करें तो पाँच दिन में इस शेयर ने डेढ़ परसेंट के रिटर्न दिए हैं और एक महीने में आठ परसेंट के रिटर्न और छः महीने में बारह परसेंट के रिटर्न है और एक साल में देखें तो पच्चीस परसेंट के रिटर्न और पाँच साल का अगर हम टाइम फ्रेम देखें तो पाँच साल में इस शेयर ने सेवेंटी टू परसेंट के रिटर्न दिए हैं और अगर मैक्सिमम देखें तो सिक्सटीन परसेंट के रिटर्न। और दोस्तों ये 2013 से देखने को मिल रही है हमें कंपनी, तो 10 साल में सिर्फ 16 परसेंट के रिटर्न। तो कंपनी ने परफॉर्मेंस कोई ज़्यादा बढ़िया दी नहीं है शेयर प्राइस में और ये अपने ऑल टाइम हाई से अभी फ़िलहाल नीचे ही चल रही है। ऑल टाइम हाई आप कह सकते हो 2014 के आसपास, 1700 के आसपास इसका ऑल टाइम हाई था। मार्केट कैप अभी 6000 करोड़ है। और एक बार बैलेंस शीट पे भी नज़र डालें हम तो दोस्तों market market cap sixty three hundred seventy eight crore है और स्टॉक का पी बीस पे अभी फ़िलहाल, तो वैल्यूएशन कोई ज़्यादा नहीं है अभी। और अगर हम इसकी बैलेंस शीट देखें तो 2012 में जो सेल्स दो सौ बासठ करोड़, टू सिक्सटी टू करोड़ थी, वो फ़िलहाल बढ़ के नाइन सिक्सटी वन करोड़ हो चुकी है। तो हर साल कंपनी ग्रोथ तो कर रही है, जैसे यहाँ पे आप देख पा रहे होगे फोर चार सौ पचास करोड़, पाँच सौ, छः सौ, सात सौ, आठ सौ, नौ सौ, फिर ये कोरोना टाइम फ्रेम यहाँ पर, और फिर उसके बाद कंपनी वापस कम बैक साढ़े छः सौ, आठ सौ, नौ सौ। तो कंपनी ग्रो तो कर रही है दोस्तों, पर थोड़ा स्लो पेस पे कर रही है। सिक्सटी एट करोड़ से three hundred fourteen crore net profit पहुँच चुका है। बैलेंस शीट में रिजर्व्स देखें तो सैंतीस सौ करोड़ के रिजर्व्स हैं, बढ़िया रिजर्व्स हैं। और बोरोइंग्स देखें तो एट्टी सेवन करोड़ के बोरोइंग्स हैं, तो ठीक है, कंट्रोल में बोरोइंग्स भी।
और अगर हम प्रमोटर्स की होल्डिंग देखें ईयरली वाइज तो जो 2017 में 33 परसेंट थे, वे अब 74 परसेंट हो चुके हैं, जो कि बहुत अच्छी बात है, प्लस पॉइंट है। और एफ़ ने भी स्टेक ले रखा है four point eight eight percent D के पास भी है ये stake nine point three six percent के आसपास, और पब्लिक के पास है eleven point four five percent. तो पब्लिक की होल्डिंग तो कमी हुई है, जो पहले पच्चीस परसेंट थी वो लगभग अब आधे से भी कम हो चुकी है। तो दोस्तों कंपनी तो ठीक है, पर अगर आप इसमें एक्सपेक्ट करोगे कि भाई पाँच साल के अंदर हमारे पैसे तीन गुना, चार गुना, पाँच गुना हो जाए, तो ऐसे तो ये मुश्किल लग रही है। फिलहाल कंपनी ने रिजल्ट भी काफ़ी बढ़िया प्रेजेंट किया है, पर ऐसे ही रिजल्ट कंपनी को लगातार तीन चार साल अगर ये प्रेजेंट करेगी तो आपको अच्छे रिटर्न मिल सकते हैं। तो फ़िलहाल तो आप इसमें थोड़ा अवॉइड कीजिए, क्योंकि ये काफ़ी स्लो बीटा शेयर है। आपके पैसे डूबने के चांसेस तो कम है, पर बनने के चांसेस भी उतने ही कम हैं, जिस हिसाब से आप शेयर मार्केट में पैसे लगाने की सोचते हो। और बाकी आप अपनी स्टडी करके तभी इसमें इन्वेस्ट करने की सोचना।